असलाम अलेकुम सबसे पहले मैंने लिया है वीफ हाफ केजी अंडर कटका है और देखे मैने इसको स्टेक की शेप में कट कर लिया है तो फिर मैंने लिया है एक प्लास्टिक बैग और उसमें हम भीफ हो इससरा से रख देंगे और इसको किचन में मुझूद किसी भारी चीज से कूट लें मैंने मसाले कूटने वाला लिया है और इसकी मदद से मैं बीफ के उपपर हलके हलके से चोट लगा दूँगा इसका रिजन ये है कि इसकी वज़ज से बीफ के रेशे सोफ्ट हो जाते और इस टेक पक्ते में बहुत जादा नरम बनता है देखें इस तरह से इसका साइज जादा बढ़ा हो चुका है और अभी से बहुत जादा सोफ्ट हो चुका है और इस तरह से हम सभी बीफ के पीसिस को कूट लेंगे और फिर तयारी करते हैं इसकी मैरिनेशन की जिसके लिए एक बोल में मैंने लिया है कुटी हुई लाल मिर्च 2 टेबिल स्पून काली मिर्च पॉडर 1 टेबिल स्पून पैप्रिका पॉडर 1 टेबिल स्पून औरिगानो 1 टेबिल स्पून नमक 1 टेबिल स्पून मस्चर्ड पॉडर 1 टेबिल स्पून लसन का पेस वन टेबिल स्पून सोय सॉस थी टेबिल स्पून वूस्चर सॉस थी टेबिल स्पून सफैस सिरका थी टेबिल स्पून अब इसको एक चम्मच की मदद से अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताके तमाम spices आपस में अच्छी तरह से mix हो जाएं Marination का mixture तयार हो चुका है इसमें हम add कर देंगे बीफ का piece और उसको इस मसाले में अच्छी तरह से marinate कर देंगे इसी तरह से हम सभी बीफ के piece को marinate कर लेंगे देखे बीफ के तमाम पीस अच्छी तरह से marinate हो चुके अब मैं इसको फ्रिज में 10 से 12 घंटे के लिए रख दूँगा क्योंकि बीफ स्टेक के लिए बीफ को मसालों में अच्छी तरह से marinate होना ज़रूरी है 12 घंटे गुजर चुके अब मैंने लिया है ग्रिल पैन और उसमें add कर रहा है oil, half cup और उसके ओपर हम add कर देंगे बीफ स्टेक के piece चूले की flame को मैंने low पर रखा हुआ है इसको एक ही side से 10 minute के लिए पकने देंगे 10 minute गुजर चुके अब मैं इसकी side change कर दूँगा देखे बीफ एक side से पक चुका है अब दूसरी side से भी इसको 10 minute के लिए पकने देंगे क्योंकि मैंने under cut का piece लिया था तो इसको पकने के लिए दोनों side से 10-10 minute का time चाहिए होता है जिसमें ये अच्छी तरह से गल जाता है लेकिन अगर आपको under cut का गोश्ट ना मिले तो आप रान या दूसरी जगा का गोश्ट भी ले सकते हैं लेकिन फिर उसको पकाने की timing आपको ज़्यादा देनी पड़ेगी आप चाहे तो फिर उसको cover करके भी पका सकते हैं तो मैंने इसकी side change कर दी है अब ये मज़ीद 10 minute के लिए पकेगा जब तक हम तयारी कर लेते हैं हमारे mushroom cheese sauce की और veggies की जिसके लिए एक pan में मैंने लिया है मक्षन 1 डेबिल स्पून और उसमें मैं एट करूँगा fresh cream 100 gram चूले की flame को मैंने low to medium पे रखा हुआ है और इसको mix कर लेंगे cream और butter के mix होने के बाद अब मैं इसमें एट करूँगा सफैद मिर्च quarter table spoon काली मिर्च quarter table spoon नमक quarter table spoon औरिगानो quarter table spoon इसको अच्छी तरह से mix कर लेंगे देखे sauce में तमाम spices mix हो चुके हैं अब मैं इसमें एट करूँगा cheese 50 gram चूले की flame को मैंने low पर रखा हुआ है बस इसको 2 minute के ले cook करेंगे जब तक cheese इसमें पिगलना जाए और फिर last में एट करेंगे mushroom 50 gram बस हमने इसको 1 minute के लिए mix करना है और mushroom cheese sauce हमारी तयार है और देखे माशला से कितनी मज़ेदार बनी है तो इसको side में करके अब हम तयारी कर लेते हमारी सबजियों की जिसके लिए एक कड़ाई में मैंने लिया है oil, two table spoon और इसमें मैंने एट कर दिये गाजर, half cup जिसको मैंने बारे cut किया हुआ है मटर, half cup बस इसको 2 minute के लिए fry करेंगे और फिर इसमें एट करेंगे शिमला मिर्च, एक अदत जिसको बारे cut किया हुआ है प्यास, एक medium size का इसको भी मैंने rings की shape में cut किया हुआ है बस अब हमने इसको एक मिनिट के लिए mix करना है और फिर एट कर देंगे कुटी हुई लाल मिर्च, one table spoon और इगानो, half table spoon नमक, half tea spoon आप अपने taste के मताबिक भी mix कर सकते है इसको एक मिनिट के लिए mix करने के बाद अब मैंने add किये है आलू, जिनको मैंने boil किया हुआ है इसको थोड़ा सा mix करने के बाद चूले की flame को मैंने off कर दिया है और फिर मैंने last में add किया है खीरा, एक अदत बस इसको mix करेंगे और wedges हमारी तयार है अब हम आते हैं हमारे steak के पास जिसको दूसरी side से पकते हुए भी 10 मिनिट हो चुके हैं याद रहे कि steak की flame को मैंने low पे रखा हुआ था अब मैं इसके उपर add कर दूँगा इसकी marination का mixture ये marination का mixture add करने के बाद इसको दोनों side से मजीद 2-2 मिनिट के लिए cook करेंगे जिसकी वज़े से इसका taste double हो जाएगा देखें इसको पकते हुए 2 मिनिट हो चुके है इसकी side change करेंगे और beef steak हमारा तयार है माशाला से बहुत जादा अच्छा color आया तो इसको serving plate में dish out कर लेते हैं सबसे पहले में रखे हैं steak और साथ ही में हम add कर देंगे हमारी spicy सबजिया और फर इसकी topping करेंगे mushroom cheese sauce से माशाला से ना सिफ दिखने में ज़्यादा अच्छा लग रहे है बल्गे खाने में इससे भी ज़्यादा double tasty है steak का जाइका spicy और juicy है और साथ में mushroom cheese sauce इसको बहुत अच्छा और different जाइका दे रही है veggies के साथ सर्फ करेंगे तो माशाला से और भी ज़्यादा tasty लगेगा मेरी recipe को follow करते हुए बनाए इन्शाला घर में सभी से तारिफ मिलेगी अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें और इसको अपनी family और friends के साथ शेयर करें इन्शाला मिलते हैं अगरी recipe में जब तक के लिए Allah आफिस झाला आफिस